लेकिन हमारे लोग इतने डरे हुए हैं कि चार हाथ वाली जिसके आठ हाथ हैं, एक किसी के हाथ में गदा है, किसी के गले में नाग है, कोई शेष नाग पे लेटा हुआ है, कोई पहाड़ों पर बैठा हुआ है, कोई कहीं बैठा है, उससे इतने भयभीत हैं कि उस डर से निकल नहीं पा रहे हैं। और हम ये सोचते हैं कि अगर हमारे, हमने हिंदू धर्म को छोड़ा, इन हिंदू के देवी देवताओं को छोड़ दिया, तो हो सकता है हमारा विनाश हो जाए, हमारा सत्यानाश हो जाए।
नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं SM news. आज हमारे साथ है C S Bhandari जी, जो बहुत बड़े समाज सेवी हैं। आज हमसे पूछना चाहेंगे कि भारत में आज जितना बौद्ध धर्म प्रचलित होना चाहिए वह उतना नहीं है, इसके क्या कारण है?
मैं SM news का को धन्यवाद देता हूं और आशा करता हूं कि ये चैनल सामाजिक क्रांति के रूप में आगे आए और मैं सभी को जय भीम नमो बुद्धाय करता हूं। देखिए, ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि इतने समय व्यतीत होने के बावजूद भी जो बौद्ध धर्म भारत में होना चाहिए था वो नहीं फैल सका। इसका क्या कारण हो सकता है? देखिए, भगवान तथागत बुद्ध का रास्ता समता का रास्ता है और समता का रास्ता होने पर भी आज विश्व के 125 देशों ने माना, जबकि तथागत भगवान बुद्ध भारत में पैदा हुए, भारत में ही उनको ज्ञान प्राप्त हुआ, भारत में ही उन्होंने विचरण किया, लेकिन भारत में ही बौद्ध धर्म पनप नहीं सका। उसका सबसे बड़ा कारण क्या हो सकता है? उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जो तथागत भगवान बुद्ध का धर्म है वो अंगुलीमाल जैसे डाकू को इंसान बना सकता है, वो वाल्मीकि को और जितने भी और सारे छोटे काम करने वाले व्यक्ति हैं उन सबको महान बना सकता है, महिलाओं को महान बना सकता है, समानता दिला सकता है। तो इस वजह से भारत में इसका अस्तित्व समाप्त हो गया था। सबसे बड़ा मेन कारण ये है कि जो हमारा ये हिंदू धर्म है, इसमें जाति व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था है और भगवान तथागत बुद्ध के धर्म में समानता है, एकता है। जब जो लोग वर्ण व्यवस्था में विश्वास करते हैं, ब्राह्मण वर्ग अपने को सर्वोपरि मानता है और सर्वोपरि मानना वो नहीं चाहता कि शूद्र मेरे बराबर में आए बैठे, वो नहीं चाहता दूसरे व्यक्ति मेरे बराबर में बैठे।
और तथागत चाहते हैं कि चाहे कोई ब्राह्मण हो या कोई शूद्र हो, कोई भी हो, सब बराबर में हैं, सब बराबर में बैठे हैं। जब तथागत बुद्ध दीक्षा देते थे तो सबको समान दीक्षा देते थे और छोटे से लेकर के राजा और रंक उनकी सभाओं में उनके प्रवचनों को सुना करते थे। जो उनका संघ होता था उस संघ में भी स्त्री पुरुष और कोई भी जाति का भेदभाव नहीं था। तो इस वजह से जो यहाँ के वर्ण व्यवस्थावादी लोग थे, मनुवादी लोग थे, वो ऐसा नहीं चाहते थे, जिससे उसमें आलोचनाएं करनी शुरू कर दी। और जब तथागत भगवान बुद्ध का परिनिर्माण, महापरिनिर्वाण हुआ तो उसके बाद में इन लोगों ने हीनयान और महायान दोनों इस धर्म को दोनों धर्मों में विभाजित कर दिया और धीरे-धीरे उसकी परंपराओं को समाप्त कर दिया। अशोक महान आए, उन्होंने दीक्षा ली बौद्ध धर्म में और दीक्षा लेने के बाद में फिर उन्होंने भारत में चौरासी हज़ार स्तूप और अपने बुद्ध विहार वगैरह इत्यादि बनवाए, जिनसे बौद्ध धर्म फैला। उसके बाद इनका जो चंद्रगुप्त, जो गुप्त काल था और उसमें बृहदत्त थे, बृहदत्त जो गुप्त काल के आखिरी बादशाह थे, आखिरी शासक थे, उनको प्रसन्नसुंग नाम के एक सैनिक ने उनको मार गिराया और उसी से आतंक फैल गया। और जितने भी भारत में हमारे बौद्ध भिक्षु थे उन बौद्ध भिक्षुओं को मार दिया, मारा गया। और उसने कहा कि जो दिनार लेकर आएगा, सौ दिनार मैं उसको इनाम दूंगा, सौ दिनार में जो भिक्षु का सर लेकर आएगा। इस तरह से जो हमारे देश के भिक्षु थे वो विदेशों में पहुंच गए, भटकते रहे, कुछ मर गए और बौद्ध धर्म का धीरे-धीरे लोप होता चला गया। ये तो बहुत सारे देशों में बौद्ध भिक्षु हैं और जो उनकी संस्कृति को बचाए पड़े रहे और जो संस्कृति आप आ रही है। इसके बाद से हम जो अनार्य लोग थे, जो श्रमण संस्कृति के मानने वाले थे, और जब आर्य संस्कृति का प्रभाव बढ़ा तो हम लोगों को नीच बना दिया गया, हम लोगों को दलित बना दिया गया, चांडाल बना दिया गया, शोषित बना दिया गया। और लंबी समय प्रक्रिया के बाद हम सब अपने इतिहास को भूल गए, अपनी संस्कृति को भूल गए और अपनी संस्कृति को भूलने के बाद हम उसी संस्कृति में जो हिंदूवादी संस्कृति थी उसी में रम गए और जिसका कारण ये हुआ कि भारत से बौद्ध धर्म का लोप होता चला गया। बाबा साहब doctor B R Ambedkar ji ने 14 अक्टूबर सन 1956 को अशोक विजयदशमी को नागपुर की पवित्र भूमि पर, पावन भूमि पर बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। तब जाके कहीं पर कहीं भारत में बौद्ध धर्म का विकास होना शुरू हो गया और उन्होंने बुद्धिस्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया नाम की संस्था बनाई जो भारत में बौद्ध धर्म का विकास कर रही है। अभी बाबा साहब ने सबको समझाया, हम लोग भी सबको बताते हैं कि भाई हिंदू धर्म हमारा धर्म नहीं है, दलितों का धर्म नहीं है, शोषितों का धर्म नहीं है, लेकिन हमारे लोग इतने डरे हुए हैं कि चार हाथ वाली जिसके आठ हाथ हैं, एक किसी के हाथ में गदा है, किसी के गले में नाग है, कोई शेष नाग पे लेटा हुआ है, कोई पहाड़ों पर बैठा हुआ है, कोई कहीं बैठा है, उससे इतने भयभीत हैं कि उस डर से निकल नहीं पा रहे हैं। और हम ये सोचते हैं कि अगर हमारे, हमने हिंदू धर्म को छोड़ा, इन हिंदू के देवी देवताओं को छोड़ दिया, तो हो सकता है हमारा विनाश हो जाए, हमारा सत्यानाश हो जाए। एक बात इस साथ मैं और कहना चाहूँगा, हम इतने आडंबर में, अंधविश्वास में पड़ चुके हैं कि अगर हमारे बहुजनों की, दलितों की, शोषितों की लड़कियों की शादी होती है, लड़कों की शादी होती है, तो बौद्ध रीति से ना करा करें। वो इनकी सोच इतनी गंदी सोच है, इतनी छोटी विचारधारा है कि अगर वो सोचते हैं अगर अग्नि के चारों तरफ सात फेरे ना लिए जाएं तो हमारी शादी मान्य नहीं होती है। ये हमारे अंदर बहुत ही एक ऐसा दिमाग बैठा हुआ है, ऐसे दिमाग में सांप बैठा हुआ है जो कभी भी उठने का नाम नहीं ले रहा है। और इसी वजह से बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने 1935 में कहा था कि मेरे बस की बात नहीं है कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, लेकिन मैं हिंदू धर्म में रहकर मरूंगा नहीं। ये हमारे लिए एक संकेत था, एक हमारे लिए सोच थी। बाबा साहब सत्रह उन्नीस सौ सत्तर में बाबा साहब ने कितनी छोटी सी उम्र में बौद्ध धर्म पर पढ़ना शुरू किया था और आज उन्होंने फिर 14 अक्टूबर को बुद्ध बुद्ध धर्म चेंज किया, बुद्ध धर्म में दीक्षा ली। अगर हम सभी लोग जितने पढ़े लिखे लोग हैं, अगर हम सभी पढ़े लोग बाबा साहब को पढ़ें, भगवान बुद्ध को पढ़ें, तो भारत में बुद्ध धर्म का दोबारा से प्रवेश हो सकता है, दोबारा आधिपत्य हो सकता है। तथागत बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर भारत को बौद्ध में बनाना चाहते थे, लेकिन अभी तक उनके सपने पूरे नहीं हो पाए हैं, क्योंकि जो हमारा हिंदू दलित समाज है, शोषित समाज है, वो उनके हिंदुओं के पाखंड से, हिंदुओं के आडंबर से निकल नहीं पा रहा है। इसीलिए भारत में बौद्ध धर्म आगे अभी तीव्र गति से जितना बढ़ना चाहिए था उतना नहीं बढ़ पा रहा है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।